दोस्तों, यदि आपके पास भी इस तरह का नॉर्मल home theater है तो इस नॉर्मल home theater को मात्र पैंतीस रुपये में bluetoothwalahometheater बना सकते हैं। तो आज की इस video में हम लोग इसी के बारे में जानेंगे कि इस तरह के नॉर्मल home theater को bluetoothwalahometheater kaise banaye. सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस home theater के ये जो पीछे स्क्रू होता है, देखिए यहाँ पर आठ स्क्रू होता है, तो इन आठों स्क्रू को पहले खोल लेना है। हालांकि मैंने टाइम बचाने के लिए पहले ही स्क्रू को खोल दिया है ताकि ये video ज़्यादा लंबी ना हो और आप लोगों का समय बचे। अब हम क्या करेंगे कि इसके आगे वाले हिस्से को निकाल लेते हैं। ये मेरा home theater लगभग दस साल पुराना है, इसलिए इसका पूरा जॉइंट बिल्कुल लूज हो चुका है और बिल्कुल आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, इसके आगे का हिस्सा है और इस हिस्से में इस home theater का तीनों वॉल्यूम होता है, यानी वॉल्यूम कम ज़्यादा करने का, ट्रेबल का और बास का, तीनों वॉल्यूम इसी प्लेट में होता है। और इसी प्लेट से ये तार जो है ऑडियो इनपुट के लिए पीछे जाता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस नॉर्मल home theater को bluetoothwalahometheater बनाने के लिए इस तरह के एक ब्लूटूथ रिसीवर की आपको ज़रूरत पड़ेगी। ये ब्लूटूथ रिसीवर मुझे पैंतीस रुपये का मिला है। तो इसी ब्लूटूथ रिसीवर को हम अपने इस नॉर्मल home theater में फिट करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस ब्लूटूथ रिसीवर का कनेक्शन समझा देता हूँ। यहाँ देखिए, छोटे-छोटे पांच छेद हैं, जिसमें से ये तीन हैं ऑडियो के लिए और इस साइड वाला है पाँच वोल्ट पावर देने के लिए। यदि हम इस रिसीवर को पीछे साइड करते हैं तो यहाँ देखिए L out ground R out लिखा है, यानी ऑडियो के जो तीन वायर होते हैं उन्हें तीनों वायर को एल आउट, ग्राउंड और आर आउट में लगा देना है। और ये है पाँच वोल्ट डीसी के लिए, जो कि इस साइड वाला ग्राउंड है और थोड़ा सा अंदर वाला ये पॉजिटिव है, यानी प्लस है। तो इसी के हिसाब से हमें इसमें कनेक्शन कर लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ऑडियो वाले में तीन वायर को कनेक्ट कर लिया है। ये जो पाँच वोल्ट डीसी वाला है इसे मैंने खाली छोड़ दिया है, इसमें मैं अभी पाँच वोल्ट का पावर दूंगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो ऑडियो कनेक्शन है इसे कर लेते हैं। तो इस ब्लूटूथ रिसीवर को हमें इसमें कहाँ कनेक्ट करना है, सबसे पहले आप इसे समझ लीजिए। देखिए, इस home theater के अंदर से ये जो वायर आए हुए हैं, इन वायर में से इस साइड वाला ब्लैक, ब्राउन और रेड, ये तीन वायर जो है ऑडियो इनपुट का होता है। यहाँ से जो ब्लैक, ब्राउन और रेड है, इसमें से तीन वायर देखिए यहाँ पे कनेक्ट किया गया है। देखिए, ये है ब्लैक, ब्लैक वाला यहाँ पे था, उसके बाद ये ब्राउन वाला इस बीच वाले हिस्से में है, उसके बाद ये रेड वाला यहाँ पे है। थोड़ा सा आप ध्यान से देख लीजिए इसको।
देखिए, ये रेड है, ये ब्राउन है और ये ब्लैक है। ये तीनों ही वायर ऑडियो इनपुट के हैं। ये जो ब्लूटूथ रिसीवर है इसमें भी तीन वायर है, तो इन तीनों वायर को हम क्या करेंगे, इस तरीके से यहाँ पर जोड़ देंगे। तो पहले हम इन वायर को हटा लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इस ब्लूटूथ रिसीवर का तीनों वायर यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। पहला वायर देखिए यहाँ पे है और बीच वाला इस बीच में और इस साइड वाला इसमें जोड़ दिया है। तो इसी तरीके से आप लोगों को भी इसमें ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पर आपको थोड़ा साफ दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसका कारण ये है कि मेरा ये home theater 10 साल पुराना है, जिसकी वजह से अभी तक मैंने इसमें दो बार वॉल्यूम को चेंज कर लिया है। इसके जो वायर हैं कई बार टूट गए थे, जिसके वजह से मैंने कई बार इसमें सोल्डिंग किया, इसका प्रिंट छूट गया था, इसी वजह से ये इस तरीके का दिखाई दे रहा है। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आप लोग इसे ध्यान से देख लीजिए। अब देखिए, इसका ऑडियो कनेक्शन तो हो गया, लेकिन इसमें पावर देना बाकी है। तो पावर देने के लिए हम चाहें तो इस home theater से भी 5 वोल्ट का पावर निकाल सकते हैं, लेकिन मैं अपने इस home theater से इस ब्लूटूथ रिसीवर को 5 वोल्ट का पावर नहीं दूंगा, क्योंकि यदि हम इस home theater से इसे 5 वोल्ट का पावर देते हैं तो इस home theater में हमिंग का प्रॉब्लम आ जाता है। इसलिए मैं क्या करूँगा, इसमें 5 वोल्ट का पावर देने के लिए अपने एक पुराने mobile के चार्जर का प्रयोग करूँगा, जो कि मैंने पहले ही अपने इस home theater के पीछे साइड में mobile का चार्जर फिट कर दिया है। और अभी हम क्या करेंगे, ये जो तीन तार है इनका कनेक्शन मैंने पीछे से हटा दिया है, तो ये तार जो है बेकार हो चुके हैं। लेकिन इन तार का प्रयोग हम करेंगे 5 वोल्ट पावर देने के लिए। ये रेड वाला तार और ब्लैक तार हम इस ब्लूटूथ रिसीवर में जोड़ देंगे और इसी तार को हम पीछे साइड में जाकर mobile के चार्जर में जोड़ देंगे। ब्राउन तार को हम यहाँ से काट देते हैं। तो देखिए, ऑडियो कनेक्शन भी हो गया और 5 वोल्ट पावर देने के लिए हमने यहाँ पे तार जोड़ दिया है। प्लस के लिए लाल और माइनस के लिए काला तार हमने जोड़ दिया है। अब इन्हीं दोनों तार को हम पीछे साइड में जाकर mobile के चार्जर में जोड़ देंगे। तो आगे वाला काम पूरा हो गया है, इसे हम बंद कर देते हैं। तो देखिए, ये है mobile का चार्जर जिसे हमने पहले ही फिट कर लिया है और एक डेटा केबल लगाकर इसके आगे वाले हिस्से को यहाँ से कट कर लिया है। अब यहीं से हम उस ब्लूटूथ रिसीवर को 5 वोल्ट का पावर देंगे। पहले हम उस तार को निकालते हैं।
तो देखिए ये है वो तीन तार। इन तीनों तार में से ये जो लाल तार है प्लस वाला है, काला तार माइनस वाला है। ये ब्राउन वाले को हम काट के यहाँ से हटा देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों तार को इस तरीके से जोड़ देंगे। ये है मोबाइल चार्जर का डेटा केबल और ये है ब्लूटूथ रिसीवर का प्लस माइनस वाला तार। तो इसे हम इस तरीके से जोड़ देते हैं। अब इसके बाद हम इसमें टेप लगा देते हैं ताकि ये शॉर्ट सर्किट ना हो। तो देखिए अब ये पीछे कनेक्शन भी हो गया है। एक बात और, ये जो मोबाइल का चार्जर यहाँ पे हमने लगाया है, इस मोबाइल के चार्जर में 220 एसी वोल्ट देने के लिए हमने जो पावर केबल आया है इसी में इसको जोड़ दिया है और इसे गम की मदद से इसमें चिपका दिया है। अब चलिए इसे हम यहाँ से बंद कर देते हैं। चलिए अब इसको चेक कर लेते हैं कि ये ब्लूटूथ रिसीवर सही प्रकार से काम कर रहा है कि नहीं। यहाँ देखिए, देखिए जैसे ही कनेक्ट हुआ इसमें एक बीप की आवाज़ आई, यानी एस के ई, ये home theater का जो ब्लूटूथ रिसीवर है उसका नाम है, अभी कनेक्टेड है। अब हम अपने मोबाइल के अंदर यूट्यूब को ओपन करते हैं और इसमें एन सी एस म्यूजिक सर्च कर लेते हैं, प्ले करेंगे।
From the broken pieces. Oh, every little thing you do. Every time you hold me, take.
तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी अपने इस normal home theater को bluetoothwalahometheater बना सकते हैं और वो भी मात्र पैंतीस रुपये में। तो ये जुगाड़ कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।